Hello friends, welcome to WsCube Tech. मैं Virendra. How to write a great blog post, एक शानदार blog post कैसे लिखें जिसके ऊपर बहुत सारा traffic आए, वो गूगल पे रैंक करे और जो आपकी ऑडियंस है उसको आप इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा पाएँ और लीड्स भी जनरेट कर पाएँ। तो बाकी जो बहुत सारी blog post होती है जिन पे traffic आता है और कुछ होती है जिन पे नहीं आता, तो उनमें क्या डिफरेंस होता है, तो लिखने में क्या आपको स्टेप्स फॉलो करनी है कि आपकी website का जो ब्लॉग सेक्शन है उसके ऊपर बहुत सारा traffic आए। Step by step process को डिस्कस करेंगे हम। तो पहले ही जान लेते हैं कि blog post actually होती क्या है। तो आपने कोई भी website देखी होगी, उसके ऊपर ब्लॉग का सेक्शन होता है, तो उनके ऊपर जो आर्टिकल्स वगैरह या फिर कोई दूसरे जो सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए या फिर कोई वीडियो को भी प्रमोट करने के लिए कुछ पोस्ट वगैरह या फिर कंटेंट को प्रमोट करने के लिए जो आर्टिकल्स वगैरह लिखते हैं, जो blog post में एंट्री जाती है उसको blog post कहते हैं। और ब्लॉग सेक्शन होता क्यों है, blog post लिखते क्यों website के ऊपर, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, क्यों इतना सारा टाइम और टाइम इन्वेस्ट करते हैं उसके ऊपर। तो फर्स्ट जो बेनिफिट है उसका ये है कि आपको website के ऊपर traffic बहुत सारा लेके आना है। आपकी समझ लीजिए फॉर एग्जांपल डिजिटल मार्केटिंग की website है, उसके ऊपर आपने सात आठ जो पेजेस बनते हैं सर्विसेज के वो बना दिए, बट ब्लॉग का सेक्शन नहीं है, तो उसके ऊपर क्या traffic आने के चांसेस कम हो जाते हैं। दस पंद्रह कीवर्ड है उनको टारगेट कर लिया आपने, उनके उन पर अगर रैंक भी कर गए तो उनका उनसे रिलेवेंट जो traffic है वही आएगा। अब बहुत सारी चीज़ें जो समझ लीजिए कि डिजिटल मार्केटिंग में एस ई ओ का पेज है आपका, उस पर एस ई ओ से रिलेटेड सौ से भी ज़्यादा टॉपिक बना सकते हैं हम, तो उन कंटेंट को कवर करने की कोशिश करते हैं आर्टिकल्स के थ्रू। वैसे ही सारी सर्विसेज से रिलेटेड हम कंटेंट क्रिएट करेंगे जिससे कि website के ऊपर और सारे टॉपिक्स पे आप traffic लेके आ पाएँ। दूसरा, आप अपनी जो ऑडियंस आ रही है website के ऊपर, आपने जिस ऑडियंस को टारगेट किया है उसको website के ऊपर लेके आके इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करानी है आपको। Then आपकी सर्विसेज को इनडायरेक्टली प्रमोट करना है। फॉर एग्जांपल आपने समझ लीजिए एस ई ओ से रिलेटेड कोई टॉपिक पे एक article लिख दिया, उसको इनडायरेक्टली अपने आप अपनी एस ई ओ सर्विसेज को भी प्रमोट कर दिया, तो आप अपनी सर्विसेज को भी प्रमोट कर सकते हैं traffic लेके आकर। Then branding, trust and credibility. आपकी website अगर रैंक करती है हर टॉपिक पे, समझ लीजिए डिजिटल मार्केटिंग के टॉपिक्स पे आपकी website हमेशा रैंक कर रही है, बहुत सारे टॉपिक्स पे या कीवर्ड्स पे रैंक कर रही है, तो लोग जानने लग जाते हैं कि इस website का डिजिटल मार्केटिंग में अच्छा डिमांड है और ट्रस्ट और credibility बिल्ड होती है, ब्रांडिंग भी इंप्रूव हो जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल आज एस ई ओ से रिलेटेड या डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड कुछ सर्च करेंगे आप गूगल पर, तो फर्स्ट पेज पे जो रिजल्ट शो होते हैं उनमें से बहुत सारी वेबसाइट्स आपको कॉमन मिलेगी। जैसे कि हबस्पॉट की website आपको देखने को मिलेगी, नील पटेल का ब्लॉग देखने को मिलेगा, बैकलिंको की website मिलेगी, मॉज का ब्लॉग मिलेगा। तो इनकी ब्रांडिंग भी इंप्रूव होगी, इनको लोग जानने लगे हैं विदाउट कोई दूसरी मार्केटिंग के। Then offering value to customers, जो आपके कस्टमर्स बने हुए क्लाइंट्स हैं उनको आप वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपने कोई भी सर्विसेज वगैरह उनको दे रखी है, उनको आप टिप्स गाइड्स वगैरह देना चाहते हैं तो वो ब्लॉग सेक्शन के थ्रू दे सकते हैं। तो ये बेनिफिट्स है एक ब्लॉग सेक्शन होने के।
तो इसमें step by step process को डिस्कस कर लेते हैं कि कैसे आपको blog post बनाने के लिए कौन कौन से स्टेप्स को फॉलो करना है। तो फर्स्ट स्टेप है कि आपको टॉपिक डिसाइड करना है कि आप किस टॉपिक पे कंटेंट को, blog post को कवर करने वाले हैं। तो फर्स्ट स्टेप है कि आपको टॉपिक डिसाइड करना है किस टॉपिक पे आप blog post को कवर करने वाले हैं। तो टॉपिक कैसे पता करेंगे, उसके लिए आप कुछ टूल्स भी यूज़ कर सकते हैं ट्रेंडिंग टॉपिक्स को फाइंड करने के लिए, रिलेवेंट टॉपिक्स को फाइंड करने के लिए, जैसे गूगल ट्रेंड्स है, और आप अपनी कॉम्पिटिटर्स है उनकी रिसर्च कर सकते हैं, उनकी website जो टॉप रैंक कर रही है उन, उनके ऊपर जाकर आप चेक करिए कि वो किस टॉपिक्स पे कंटेंट कवर कर रहे हैं रिसेंटली, तो वहाँ से कुछ आइडिया ले सकते हैं और फिर आप टॉपिक डिसाइड कर लीजिए। फाइनली डिसाइड कर लीजिए, समझ लीजिए फॉर एग्जांपल आपने कि guide to social media marketing पे एक blog post लिखनी है, तो उसके बाद में आपको उसका कैची टाइटल डिसाइड करना है। अब टॉपिक है कि सोशल मीडिया मार्केटिंग पे एक गाइड बनानी है, आपको one thousand two thousand words का एक blog post लिखना है, तो उसमें टाइटल क्या रखेंगे आप, वो आपको डिसाइड करना है। कैची टाइटल होना चाहिए जिससे कि अगर रैंक करती है website आपकी, आपका blog post अगर रैंक करता है तो उसके ऊपर क्लिक्स आने के चांस बढ़ जाते हैं। Then फिर आउटलाइन क्रिएट करनी है आपको, आप क्या क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं, उसमें इंट्रोडक्शन कवर करेंगे, उसके बाद आप हेडिंग्स होगी, सब हेडिंग्स होगी, कौन कौन सी हेडिंग्स रखेंगे उस blog post में, सब हेडिंग्स कौन सी रखेंगे, और बुलेट पॉइंट्स वगैरह यूज़ करेंगे तो कैसे यूज़ करेंगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल इसमें सोशल मीडिया मार्केटिंग का एक ब्लॉग लिख रहे हैं आप article, तो उसमें समझ लीजिए आप बताएंगे पहले कि लिंक्डइन मार्केटिंग क्या होती है, फेसबुक मार्केटिंग क्या होती है, ट्विटर मार्केटिंग क्या होती है, तो ऐसे सेक्शंस बन जाएंगे आपके। तो आपको प्रिपेयर कर लेनी है आउटलाइन पहले से ही। Then आपको इंट्रोडक्शन पार्ट शुरू करना है। इंट्रोडक्शन पार्ट में आपको पहले सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या होती है वो बताना है, और इंटरेस्टिंग सा इंट्रोडक्शन रखना है जिससे कि यूज़र को पता रहे कि आगे क्या एक्सपेक्ट करना है। तो आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देना कि article में आगे क्या एक्सपेक्ट करने करने को मिलेगा आपको यूज़र को। Then headings and sub headings लिखनी है आपको। जैसे आपने डिवाइड कर लिया था आउटलाइन में, तो उन हेडिंग्स को और सब हेडिंग्स को डिवाइड कर लिया प्रॉपरली आपने स्ट्रक्चर, और उस पर कंटेंट लिखना शुरू करना। जैसे आपने डिसाइड किया था कि लिंक्डइन मार्केटिंग का एक सेक्शन होगा, हेडिंग होगी, उसमें लिंक्डइन मार्केटिंग का आपने लिखना कंटेंट शुरू किया और कुछ सब टॉपिक्स भी कवर कर रहे हैं। समझ लीजिए लिंक्डइन मार्केटिंग में समझ लीजिए आप दिखा रहे हैं कि लिंक्डइन प्रोफाइल और लिंक्डइन पेज में क्या डिफरेंस होता है, तो वो आपने एक वहाँ पे एक सब हेडिंग यूज़ कर ली। सोशल मीडिया में जैसे कि और फेसबुक मार्केटिंग का एक टॉपिक है, उसमें फेसबुक पेज और फेसबुक पर्सनल प्रोफाइल में क्या डिफरेंस है और कैसे उसको मार्केटिंग करते हैं, उसका आपको सब टॉपिक कवर करना है, तो वैसे कर सकते हैं और उसको इन डेप्थ सब में कवर करते जाइए कंटेंट को। Then last में आपको call to action and conclusion करना है। जब आपने सारा कुछ कवर कर लिया है उसके बाद में आपको कंक्लूड करना है। उसमें कंक्लूड में आप दिखा सकते हैं कि ये ये होती है सोशल मीडिया मार्केटिंग और इसका इंपॉर्टेंस क्या है और क्यों यूज़ करना चाहिए बिजनेसेस को, इसका रिलेवेंस क्यों है आजकल ज़्यादा। और कॉल टू एक्शन भी आप यूज़ कर सकते हैं कि आपको अगर बिजनेसेस के लिए सोशल मीडिया मार्केटिंग की सर्विसेज चाहिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर लिंक दे दिया आपने सोशल मीडिया मार्केटिंग के पेज की। तो इस तरह से आपको कॉल टू एक्शन यूज़ करना है।
Then proof read and edit, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको आप कभी इग्नोर मत करिए, क्योंकि आप कंटेंट आप लिख रहे हैं, एक बार लिख दिया आपने, उसमें बहुत सारी मिस्टेक्स रह जाती है, कभी कभी स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है गलती से, या फिर टाइपोज रह जाते हैं, ग्रामेटिकल मिस्टेक रह जाती है, सेंटेंस कुछ आप बड़े कर देते हैं, तो वो आप प्रूफ रीडिंग और एडिटिंग के पार्ट में उसको रिमूव करना है आपको, जिससे क्या होता है कि आपकी कोई मिस्टेक्स वगैरह है वो अवॉइड कर सके आप। और ये ये करते हैं तो अगर आप, तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है आपको, क्योंकि आप हम लोग कीवर्ड भी आपको इंक्लूड करने रहे तो वो आप कहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं, वो आपको थोड़ा और आइडिया मिल जाता है। कोई सेंटेंस है जिसको आपने बहुत लंबा लिख दिया तीस चालीस वर्ड का, तो उसको कैसे ब्रेक करके और अच्छा लिख सकते हैं। तो इस तरह से ये करके आपको लास्ट स्टेप में आना है plagiarism चेक पे। plagiarism चेक का मतलब ये होता है कि आपको आपका जो कंटेंट है कहीं से मैच तो नहीं कर रहा है दूसरी website पे लिखे हुए कंटेंट से। फॉर एग्जाम्पल आपने ये कंटेंट आपने लिख दिया, उसके बाद आप कुछ टूल्स होते हैं जैसे डुप्ली चेकर है, ग्रामरली का टूल है, तो ऐसे टूल्स आप यूज़ करके वहाँ पे चेक करिए कि आपका कंटेंट कितना यूनिक है। वहाँ पर अगर आपको कुछ दिख रहा है कि यहाँ कोई website से मैच कर रहा है आपका कंटेंट, तो उसको वापस करेक्ट करिए, एडिट करके वापस चेक करिए। जब तक हंड्रेड परसेंट यूनिक नहीं आता तब तक आप पब्लिश नहीं करना आपको। तो इस तरह से आपकी website पे एक अच्छा blog post आप रेडी कर सकते हैं। अब कुछ और टिप्स देखते हैं जिनको यूज़ कर सक करके आप कुछ और प्रोफेशनल काम कर सकते हैं इसके ऊपर। तो फर्स्ट है कि रिसर्च एंड फैक्ट्स इंक्लूड करना है आपको। कोई नंबर्स वगैरह दिखाने हैं आपको, सोशल मीडिया मार्केटिंग की फॉर एग्जांपल दिखा रहे कि डिमांड क्यों है आज, तो उस कुछ नंबर्स दिखा दिया आपने कि टू थाउजेंड सेवनटीन में ये नंबर थे, इतने लोग बिजनेस यूज़ कर रहे थे, लेकिन आज टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में इतने लोग यूज़ कर रहे हैं। तो वहाँ पे कोई आपने लिंक दे दी, फैक्ट्स दिखा दिए। दूसरा, आपको कुछ इमेजेस यूज़ करनी है कंटेंट के अंदर। जैसे कोई लेंदी कंटेंट होता है उसमें इमेजेस अगर यूज़ करते हैं तो रीडेबिलिटी इंप्रूव हो जाती है, लोग उसको थोड़ा बोरिंग कंटेंट दिखने में नहीं दिखता, फिर आप इंगेज कर पाते हैं ऑडियंस को जल्दी से। कोई भी रिलेवेंट आप इमेजेस यूज़ कर सकते हैं। समझ लीजिए सोशल मीडिया मार्केटिंग या लिंक्डइन की मार्केटिंग की कुछ पोस्ट वगैरह आपने दिखा दी किसी ब्रांड की, किस तरह से मार्केटिंग का यूज़ कर रहे हैं, तो आपको ऐसे कुछ इमेजेस यूज़ करनी है जो रीडर्स को इंटरेस्ट क्रिएट करे। Then repetition avoid करना आपको। कोई पॉइंट आपने अगर एक बार कवर कर लिया उसको बार बार उसको डिस्कस नहीं करना है, ये रिपीटेशन हो जाता है तो कंटेंट फिर यूज़र को लगता है कि यार बार बार एक ही बात कर रहा है वो। Then featured image, featured image वो होती है जो आपकी blog post के सबसे जो टॉप वाली मेन इमेज होती है। जो समझ लीजिए आपने ब्लॉग सेक्शन पे क्लिक किया तो आपको बहुत सारे आर्टिकल्स में उसकी टॉप इमेज दिखती है, जिसमें बहुत बार आप देखते हैं कि टाइटल भी लिखा हुआ रहता है, तो उसको कहते हैं फीचर्ड इमेज। और हर ब्लॉग में आपको फीचर्ड इमेज रखनी रखनी है। और फीचर्ड इमेज एक समझ लीजिए आप यूट्यूब पर जैसे देखते हैं कि वीडियोज़ में थंबनेल होता है, वैसे blog post का एक फीचर्ड इमेज होता है, उसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है क्लिक आने में। और अगर समझ लीजिए blog post आपकी रैंक भी करती है उस कीवर्ड्स पे, तो इमेजेस सर्च में भी अगर वो आपकी फीचर्ड इमेज रैंक करती है तो वहाँ पे क्लिक आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Then आपको bullet points and number list use करनी है। इससे क्या होता है कि आपका जो कंटेंट है उसका स्ट्रक्चर इंप्रूव हो जाता है। फॉर एग्जांपल आप बहुत सारे पचास साठ पैराग्राफ लिख रहे हैं blog post में, तो उससे बेटर कि आप कुछ ऐसे पैराग्राफ है जहाँ पर आप कोशिश कर सकते हैं कि उसको हम प्रॉपरली लिस्ट बना के लिख सकते हैं one two three four five के रूप में, तो आप वहाँ पे उसको कन्वर्ट करके रखिए।
Then sentences और पैराग्राफ है उनको शॉर्ट रखना आपको। सेंटेंसेस की ट्राई करना वर्ड लिमिट फिफ्टीन वर्ड्स तक या फिर maximum twenty words. Twenty words से ऊपर आप कोई भी सेंटेंस लिखने की कोशिश मत करिए, और हो सके तो फिफ्टीन वर्ड्स तक आपको सेंटेंसेस पूरे करने हैं। और जो पैराग्राफ्स है उनमें ये ट्राई करना है कि थ्री टू फोर सेंटेंसेस हो पैराग्राफ में मोस्टली। कुछ पैराग्राफ्स हो सकते हैं आपके फाइव टू सिक्स सेंटेंसेस हो जाए जिसमें आप लगता है कि रीडर्स इस टॉपिक पे कवर रहे, कनेक्टेड रहेगा, तो वहाँ पर ये चीज़ कर सकते हैं। दूसरा फिर इंटरलिंकिंग लास्ट में। इंटरलिंकिंग का मतलब है कि आपकी जो website पे दूसरे पेजेस हैं या जो आर्टिकल्स हैं उनकी लिंक आपको वहाँ पर उस पोस्ट में रिलेवेंट जो टेक्स्ट वगैरह है उसमें हाइपरलिंक करना आपको। For example social media marketing की बात कर रहे थे तो वहाँ पर समझ लीजिए फेसबुक मार्केटिंग का आपने अलग से कोई एक article लिख रखा है तो फेसबुक मार्केटिंग का जो टेक्स्ट है हाइपरलिंक कर सकते हैं उसको आप वहाँ पर दूसरे article की लिंक दे सकते हैं। एस ई ओ सर्विसेज का या फिर दूसरा कोई रिलेवेंट कंटेंट बीच में आ रहा है तो वहाँ पर आप लिंक डाल सकते हैं। इससे क्या होता है कि और ऐसी दूसरे पेजेस को भी वैल्यू मिलती है। अगर इस ट्रैफिक स्पेस इस blog post से बहुत सारा ट्रैफिक आ गया और इसमें इंटरलिंकिंग कर रखी है तो उन दूसरे जो आर्टिकल्स हैं उन लिंक्स को भी वैल्यू मिलती है। तो इस तरह से आपका एक स्ट्रक्चर रेडी होगा। सबसे पहले आप अपनी हेडलाइन आ जाएगी आपके जो blog post का मेन टॉपिक है। उसके बाद आप जो फीचर्ड इमेज मैंने बताया था, जो मेन इमेज है वो आ गई। उसके बाद आपने इंटरेस्टिंग इंट्रोडक्शन जो आपने लिखा वो, और फिर आपका जो मेन कंटेंट है उसमें आपने heading, sub headings, bullet point, number list और मीडिया और जो कंटेंट आप पैराग्राफ सेंटेंस लिख रहे हो वो, then last में आपने कंक्लूड करना है। तो इस तरह से आपकी एक अच्छी blog post रेडी हो जाएगी। आपको कुछ चीज़ें ये सबसे ज़रूरी ध्यान रखनी चाहिए कि आपने Proofreading और एडिटिंग को मिस नहीं करना है। बहुत सारे राइटर्स होते हैं कि सोचते हैं कि अब मैंने लिखा है तो सोच समझ के लिखा और मिस्टेक्स नहीं रही होगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। मिस्टेक रह जाती है, हमेशा रह जाती है, अनइंटेंशनली रह जाती है। तो आपको Proofreading editing miss नहीं करनी है। Then last plagiarism check करना बिल्कुल मिस नहीं करना है। plagiarism चेक हो गया तो आपका कंटेंट डुप्लीकेट काउंट हो जाता है और डुप्लीकेट कंटेंट रैंक नहीं करता है मोस्टली। ये इसलिए रैंक नहीं करता क्योंकि वैसा कंटेंट दूसरी website पे पड़ा है तो गूगल आपकी website पे कंटेंट उसको रैंक करके आ, क्या बेनिफिट दे सकता है यूज़र्स को। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रख के आप एक शानदार blog post लिख सकते हैं। Thank you.